Hello everyone, मेरा नाम है सुनील अधिकारी, आज का वीडियो बहुत ही ज़ादा इंपोर्टेंट होने वाला है, अगर आप become first year के student है, second year हो सकता है आपका चल रहा है, या फिर become finish ही होने वाला है, कुछ ऐसे बहुत ही ज़ादा इंपोर्टेंट short term courses की list आपके सामने रखने वाला जिन में से एक नाएक short term courses आपको within three months के अंदर-अंदर कर लेना है, अगर आप चाहते हैं कि आपकी future में अच्छी job लगे, और अगर आप चाहते हैं कि आपके पास career options जो हैं, वो अच्छे रहें in comparison to other student, जो कि सिर्फ अपना become कर रहे हैं, plain in the sense है कि become honors से नहीं कर रहे हैं, य student से कि ये video पूरा देखिए, क्योंकि ये एक single video आपकी life change कर सकता है, thumbnail से जैसे मैंने आपको बता है कि चुपचा भी courses आपको कर लेने हैं, देखें, ये courses के बारे में दुनिया को बतानी की जरूरत नहीं है, आज के time में मुझे पता है आप जिस भी college से कर रहे हैं, वहां का placement records सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ 5% है, that means, और कई colleges में तो 5% भी नहीं है, placement नाम की कोई चीज ही नहीं है, तो आज के time में short term courses करना जरूरी हो गया है, बच्चा लोगों, अगर आप चाहते हैं कि future में अच्छी job लगे, नहीं तो 99% बच्चे जो मुझे message करते हैं, various, various platform के थू एक ही question रहता है, सब become complete होने वाला है, आप क्या करें, तो यह जो problem है, इसका solution आपके ही pass है, और इस video में आपको solution देने वाला हूँ, 50 से जादा short term courses बताने वाला हूँ, जो भी आपके पसंद का short term course है, तीन मन्त के अंदर इन courses में admission ले लो, कहां से करना है, क्या करना है, वो decision आपको लेना है, अच्छा, एक चीज़ बताता चलो, अगर आप यह decision भी मेरे according लेना चाहते हैं, तो within 10-15 days के अंदर ना, एक e-book launch होने माली है, मेरी short term courses के उपर, वहां पर मैंने A to Z, 50 से जादा short term courses के बारे में discussion करा है, बताया है कि कौन से वो short term courses है, जो कि आपको करने वाली है, आप मुझे Instagram पे follow कर लीजे, YouTube में तो आपने follow कर ही रखा है, तो जितनी जल्दी हो सके उसका update में आपके सामने लाओंगा, और वो must have e-book है, वो download करनी ही करनी है, अगर आप graduate होने वाले है, या फिर अपका graduation चल रहा है, तो मजब आप आ रही है, चेले बचा, बह भी alternative बताने वाला हूँ, ठीक है, तो सबसे पहला है CA, अब CA का नाम सुन सुन कर आप बोर हो चुके हैं, लेकिन आज के time में भी CA top पे आता है professional certification courses, अगर आप इंडिया में रहे कर CA करते हैं, तो इंडिया में बहुत ज़ादा demand है chartered accountant की, बहुत difficult है, बहुत tough है, specifically उन बच् के लिए है, जिनका accountancy बहुत ज़रे strong है, taxation बहुत ज़रे strong है, तो अगर आप ऐसे बच्चे हैं, तो वी कॉम के जस्ट बाद भी या वी कॉम के साथ भी ये courses को जरूर pursue करें, क्योंकि CA जितनी reputation आपको दे पाएगा, कोई other profession नहीं दे पाएगा, to be honest, अगर मैं आपको accountancy strong नहीं है, theoretical section strong है और law में कहरे बनाना है, repeat कर रहाँ, सारे courses आपके interest और aptitude के according बताऊंगा, मैं आपको choose करने में थोड़ी आसानी होगी, ठीक है, law field में कहरे बनाना है, और theoretical side strong है, CS course हम pursue कर सकते हैं, ठीक है बच्चा, फिर आता है मारा CMA, cost and management accounting, ये 50-50 है, theoretical भी है, practical भी ह ये practical में, बहुत जादा theoretical में अच्छे नहीं है, आप CMA कर सकते हैं, और अगर US CMA करते हैं, तो global level पे बहुत जारे demand, वैसे ही ACCC course है, जिसको हम global CA बोलते हैं, अगर आप global level पे, इंडिया के बाहर भी opportunities को search कर रहे हैं, job चाहते हैं, तो मैं recommend करूंगा कि आप CA की जगा है, CA की जगा, ACCA करें, CMA इंडिया की बजाए, US CMA करें, graduation के बाद CFA जैसे courses करें, FRM जैसे courses करें, IFRS जैसे courses करें, ठीक है, जिन बच्छे को भी global financial certification करने हैं, मुझे Instagram पे DM करेंगे, वहाँ पर मैं आपको in-depth पूरी detail दूंगा, प्लस आपके लिए एक free counseling call भी मैं आरेज करूं ठीक है बच्छा, तो global certification जो भी करने जा रहे हैं, CFA, ACCA, US CMA, FRM जैसे, IFRS जैसे, क्या करना है, Instagram पे मुझे reach out करना है, DM करना है, does that make sense, चले, तो यह हो गया हमारे certification course, मैंने सारे बता दिया है, किन बच्छों को करना है, उन बच्छों के नाम भी मैंने बता दिया है, या फि 50% भी मुश्किल से आते हैं, तो आपके लिए ये course नहीं है, अब चलोगो, यह reality है, कड़वा, सच है, लेकिन यह आपको accept करना पड़ेगा, is that make sense, चले, अब आजए, skill development courses में, जिसको हर एक बच्छा कर सकता है, उस पे भी मैं aptitude बताने वाला हूं, ताकि आपको course select करने में उसको एक analytics वाला बंदा ही समझ सकता है, तो अगर business profession, अगर आप जाना चाते हैं, किसी भी अच्छी companies बेवर्क करना चाते हैं, तो उनके पीछे के जो diagrams हैं, diagrams in the sense, जो graph है, जो आपके tables हैं, formats होगेरा है, pie charts होगेरा है, जो raw data है, उनको सही तरीके से पेश करना वो business analytics में आत data science में भी हम कही न कहीं data numbers के साथ ही खेल रहे हैं, और इसके basis पे conclusive evidence हम find out कर रहे हैं, इसके basis पे हम सही decision को ले पाएं, financial modeling, ये financial performance को measure करता है किसी भी company की, तो आज के time में trend पे चल रहा है, जी हाँ, trend पे चल रहा है financial modeling के courses, 3 मन से लेकर 6 मन के certification courses आपको हर जगे available हो जाएंगे artificial intelligence and ML machine learning, इसको सिर्फ science वाला बच्चा ही नहीं, commerce वाला भी कर सकता है बच्चा, यहाँ पर foundation level के courses होते हैं, ताकि आपको पता लग सके, दुनिया में चल क्या रहा है, technology में नया चीज क्या हो रहा है, तो जो बच्चे भी technology में interest रखते हैं, IT वाले student है, CS वाले student है आपने से बहुत सारे बच्चे हैं, जो computer related courses तो नहीं कर रहे हैं, लेकिर interest बहुत है, उनको artificial intelligence और machine learning के short term courses करने चाहिए, stock market में अगर interest है, तो stock market प्रेडिंग के courses होते हैं, बच्चा, NSE, BSE जैसे, जो reputed platform है, उन्हों के courses है, तो आप वो courses भी कर सकते हैं, that business accounting and taxation, बहुत ही, आपके ल financial firm में work करना है, taxation firm में work करना है, ऐसा account and accounts manager work करना है, perfect है आपके लिए बैठके courses, programming languages में अगर आपको interest है, C++, Java है, Python है, बहुत सारी programming languages है, please short term courses करिए, designing वाले थोड़े से creative बनते हैं, तो web designing के courses करिए, web development या full stake development के courses आप कर सकते हैं, जिन बच्चों को भी IT field रही है, 1112 में या चाहते हैं, तो HR के certification होते हैं, HR होते हैं, जो compliance पर training वगरा प्रवाइड कराते हैं, equipment वगरा services देखते हैं, वो होते हैं, अचार हमारे app development या फिर game development के short term courses आप कर सकते हैं, ग्राफिक डिजाइनिंग के short term courses कर सकते हैं, करी बच्चे VFX और animation में interest, तेकि ये मस समझ ये, ये मस से हमें हासिर हो सकती हैं, उसके बाद हम पूरी तरिके से अपने carrier को switch भी कर सकते हैं, provided हमें उस field में अगर interest है, ठीक है बच्चा, e-commerce के short term courses होते हैं, e-commerce management के commerce specific ये हमारा profession है, अगर आपको law side में interest है, तो business law के भी short term courses होते हैं, जरूरी नहीं है, क्या आप 3 साल की LLB करकर ही वो सारी knowledge gain करें, कहीं ऐसे short term, 3 से 6 month के short term certification courses भी हैं, जिसके तुरूरा business law की knowledge को gain कर सकते हैं, customer relationship management के short term courses होते हैं, जो की specific उन बच्चों के लिए है, जो customer side जाना चाहते हैं, customer profession side जाना चाहते हैं, ऐसे businesses को join करना चाहते हैं, जहापर as a CRM वो join करें, visitor marketing बहुत ही popular skill set है, बहु सकते हैं, ethical hacking और cyber security में अगर आपको interest है, तो 6 month के यहां पर भी short term courses है, MS office में Excel की skill जो है, वो life changing skill हो सकती है, 50 to 60 thousand आप सिर्फ Excel सीख के कमा रहे हैं, बहुत सारे मेरे student, ठीक हैं, तो आप सिर्फ MS office अच्छे level पे सीख कर, खुद project based पे, मतलब freelancer भी work कर सकते हैं, फिर अच्छ सेप के courses, system application and product है, हमारा database management software है, टेली का नाम सुना है, होई ने सकता कि या आपने नाम ना सुना हो, तो टेली प्राइम आप कर सकते हैं, या फिर उससे advanced level में courses आपको बता रहा हूं सेप, ठीक है, तो आप सेप के भी courses कर सकते हैं, computer level अगर beginning level से start करना है, तो O level से आप सकते हैं, उसके बाद A level आता है, B level आता है, C level है, हमारा topmost PGDCA या M tech level का, या फिर MCA level का होता है हमारा C level, yes or no, business communication वहुत ही important है आज के टाइम और especially commons वालों के लिए, इनको कहीं ना कहीं business field में ही आगे करना है, तो उनके लिए short term business communication के courses होते हैं, जहां पर spoken, written business etiquettes जो हैं, वो आता है creative courses, पर देखें, मैं किसी student को छोड़ने नहीं वाला हूँ, कोई excuse नहीं चलेगा कि सार मेरे पसंद का कोई course नहीं है, ऐसा होई नहीं सकता, मैं सारे courses cover करने वाला हूँ, अगर आप creative बंदे हैं, तो आप hospitality के, tourism के, event management के courses होते हैं, advertising on public relation के courses होते हैं, blogging और content creation के courses, marketing में अच्छे हैं, तो कलम नहीं, arts के courses होते हैं, journalism में जाना है, तो journalism और mass communication के courses होते हैं, एक option BJMC है, 4 साल का, दूसरा option 6 मंत का है, तो अगर आप become कर भी रहे हैं, जैसे मैं आपको बता है, become कर भी रहे हैं, अगर आपको लगता है journalism में मैं जा सकता हूँ, तो क्यों ना पहले thumbnail यही बोलेंगे कि यह course मत करो, और वो बच्चे बोलते हैं, जिन्होंने ना तो कोई अच्छा college देखा है, जहां से उन्होंने करा है, वो किसी भी angle में top 10, top 20 में तो आता ही नहीं, तो ना उनको environment अच्छा मिला है, अब जिस बंदे का experience ही अच्छा नहीं हुआ है, या experience ही अच्छा रहा है, उस college के साथ, उस faculty के साथ, उस environment के साथ, तो कैसे positive हो सकता है, तो reviews जब देखें, किसी का output देखें, किसी का videos देखें, तो please उसका background check जरूर करें, क्या वो student है, क्या वो student है, क्या वो professional है, क्या वो teacher है, क्या वो career counselor है, ठीक है, teacher और career counselor में जमीन आसमान का पर ठीक है, teacher अपने respective जो उसका subject होता है, उसी के favor में है, उसी के around उसका knowledge gain करता है, ठीक है, counselor दुनिया को एक अलग नजर से देखता है, उसके लिए different different field अलग है, वो किसी एक profession की सारा तारीफ नहीं करेगा, उसके लिए सारे profession equal है, समझ कहा आप आ रही है, तो हमेशा मैं, जिस जिन्दगी करसा पार, ठीक है, बच्छा, चलें, foreign language के courses, Spanish, German, French, दुनिया भर की languages है, तो अगर आप languages, वगेरा Matthews, वगेरा, tourist as a guide, as a hospitality sector में जाना चाते हैं, तो languages बहुत ज़ादा आपकी काम आने वाली है, entrepreneur बना है future में, entrepreneurship creative courses होते हैं, वो आप कर सकते हैं, अच्छा, event photography बह बहुत हाई-paying profession है, सिर्फ आपको try करना है, पता करना है कि ये मेरे लिए है या नहीं है, और try करने का सबसे आसान तरीका होता है, short term को, ठीक है बच्छा, music production के courses होते हैं, अगर आपको music में interest है, fitness and nutrition, अगर आपको interest है, तो या लाखों कमा रहें, student ही, 23-24 साल के बच्चे, लाखों कमा रहें, fitness and nutrition के short term courses करके, अपने videos वगेरा launch करके, अपने courses वगेरा launch करके, ठीक है बच्चा, तो ये कुछ यहाँ पर creative courses है, अब government job की बात ना करूँ, ऐसा तो होई नहीं सकता, तो बहुत सारे बच्चे आपने से, VECOM के साथ साथ government job की तयारी करना चाते हैं, उन भी railway equipment को होता है, ठीक है, तो ये मेरे नजर में 728 top highest paying government jobs है, जिसके लिए commerce वाले student को तयारी करनीचे, लेकिन एक जो मेरे single advice है, वो ये है, कि इन में से कोई हमें एक course को choose करना है, और उसकी dedicated तयारी करना है, dedicated मतलब होता है coaching के तुरू, plus self-study, पहले coaching आती है, फिर self-study आती हैं, हम 2-3 साल सिर्फ time waste करते हैं self-study में, जब हमें पता लगता है कि हमें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, एक दी paper clear नहीं हो रहा, प्री clear नहीं हो रहा, तब जाकर हम coaching लेते हैं, तो इसका reverse करना है, जो 99% low कर रहे हैं, हमें just उसका opposite करना है, ठीक है, लाइफ में successful सिर्फ ABPS या फिर SBI, RBI, Reserve Bank of India के लिए जाना है, या NAMART के लिए जाना है, LIC के लिए जाना है, Civil Service के लिए जाना है, RRB के लिए जाना है, जो कुछ नहीं जानता है, गौर्मेंट जॉब के बारे में हो कहेगा, सबका sliver same है, सबके examination दो, कोई ने कोई एक में selection हो जाएगा, ADICATED COACHING के तरू, 7-8 MONTH की COACHING होती है, बढ़िया, एक अच्छी COACHING को चूस करो, जिंदगी भर हमें COACHING नहीं करनी होती, 6-6 MONTH के लिए हमें करनी होती है, COACHING करने के बाद जितना भी TIME बच्छा है, वो 1-1.5 साल आपको तैहरी में रगाना है, ठीक है, कम से कम 3 साल लगते उसके लिए तैयार हो, ठीक है बच्छा, तो ये थे मेरे short term courses, और बहुत जल्द, जैसे मैंने बताई, e-book release होने वाली है, जैसे ही release होती है, videos के तरू में बताऊंगा, shorts के तरू में बताऊंगा, instagram के तरू में बताऊंगा, इसले जितने भी channels हैं मुझे आप वहां पर follow कर स सकते हैं, e-book life chaining होने वाली है, कुछी time में within 10 days के अंदर में release करने की पूरी कोशिश करूंगा, उसको, सारी detail होगी, सारे short term courses के बारे में, उनकी details होगी, क्या है, क्या benefit होते हैं, किस cost में होते हैं, कौन सी jobs available है, कितनी salary मिलती है, कौन से India के best institute है, जहां से आपको एक courses करने हैं, तो बहुत ही जल्द वो e-books मेरी आने वाली है, उसका wait करिएगा, जो भी आपकी questions होते हैं, comment box पर comment कर सकते हैं, मैं उसका अलग से video बनाओ, become related और भी मेरे बहुत सारे videos हैं, सिर्फ आपको जिस भी चीज़ के बारे में सर्च करना है, उसका नाम बाइस सुनी लधिकार अगर नहीं मिलता है video, तो आपको comment करके बताना है, कि सर, इस चीज़ का हमें video चाहिए, कोशिश करूँ में जल्द से जल्द आपके लिए video लाबाऊ, ठीके बच्छा, उमीद करो, मेरी effort, मेरा समझाने का तरीका आपको पसंद आया होगा, हमारे channel का हिससा बन सकते हैं, हमे